उत्तर प्रदेश में ब्लैक फंगस से पहली मॉत हुई है, बड़ी खबर स्वक्त आपको बता दे लखनों के लोहिया संस्थान में भर्ठी ब्लाक फंगस से संक्रमित महिला की लाच के दौरान मौत हुगई लोहिया संस्थान के प्रवक्ता डॉक्टर श्रीकेश उस सिंग ने इस बात की पुष्टी की है कि महिला की मौत ब्लाक फंगस की ही वजह से हुई है सुमभार को आख और नाग के पास सूजन के बाद महिला को लोहिया संस्थान में भरती कराया गया था इमरजेंसी में डॉक्टर्स की टीम ने महिला को देखा डॉक्टर्स ने लक्षणों के आधार पर ब्लाक फंगस की आश्रेंग का जाहिर की सिटी स्केन जांच को राने का फैसला किया सिटी स्केर्ट की जांच रिपोर्ट सामने आई उसमें ब्लाक फंगस नज़र आया डॉक्टर्ज ने इलाज शुरू किया लेकिन इलाज के बावजूद महिला की हालत में कोई सुभार नहीं हुआ इसके बाद ब्लाक फंगस की कल्चर जांच की तयारी हुई जांच से पहले ही बुद्वार को महिला मरीज की मौत हो गई तो ब्लाक फंगस इंफेक्शन के लक्षण आकर क्या है वो भी आई आई आपको हम बता देते हैं आपको बता दें कि यह सूजन रहना चहरे पर आसपास नाक या आख के आसपास जो सूजन रहती है आख या नाक के आसपास दर्द रहना ये एक लक्षण है बड़ा लक्षण आख के पास लाल होना या फिर आख लाल होना चहरे के एक हिस्से का सुन होना बुखार, शिर्दत, खांसी ये भी इसके लक्षन है पूल की उल्टियां, सास देने में तकलीफ होना ये भी ब्लाक फंगस का इंफेक्शन का जो लक्षन है वो है बदली हुई मांसे के स्थुतियां कैसे बच रहे हैं, घर पर इलाज के दोरान, स्टियो राइट्स का इस्तमाल ना करें डॉक्टर की सलहा के बाद ही दवाईयां लें ब्लड सुगर बढ़ा हो तो डॉक्टर की सलहा पर आप दवाईयां लेते रहें ठीक लाज में, कोरोना से उबरे मरीज 2-3 हफते, साफधानी बढ़ते कोरोना से जो मरीज उबरे हैं, वो अच्छे से भाप लेते रहें नाक को नमक के पानी से धुएं, गंदा मास्क बिलकुल ना लगाएं, स्वच्छता का ध्यान रखें और असीव पर जाधा जवानकारी के साथ, जी मीडिया समवादाता लखनाउ से शुभम हमारे साथ जुड़ गए हैं शुभम ये चिंता बढ़ा देने वेली बात है कि एक महिला की ब्लैक फंगस इंफेक्शन की वच्छे से जी बिलकुल ये आपको बता दें कि ये ब्लैक फंगस से राज़ानी लखनो में पहली मौत लोया संस्थान में हो गई ये महिला मरीज जोनों के जी एमियों में बढ़ती थी सिम्टम्स लगने के बाद इंको लोया संस्थान में बढ़ती किया गया सिटी स्केन में फंगस दिखा जिसमें जो मालुम चला विए ब्लैक फंगस से बाद यहाँ पर महिला के उप्चार शुरू हो गया इलाज शुरू हो जाने के बाद करीब 2 दिन तक महिला का इलाज हुआ लेकिन महिला को चिक इसको द्वारा नहीं बचाया जा सका इसकी पुष्टी जब हमने क्लोया संसांट या प्रवक्ता डॉक्टर श्रिकेश सिंग से बात्चित करी तो उन्होंने फंगस होने की बात कही और बताया कि उचित उपचार दिया जा रहा था लेकिन अभी तक मरीश पर काफी देरी हो चुकी थी तो मरीश पर साभी जो चिक जहां से और वरण असी गोरगपूर आधी जिले हैं जहां पर इमामले लगातार सामने आ रहें अब देखने वाली बात या होगी कि ब्लैक फंगस कोरोना के बाद बताय जा रहा है काफी तेरी से मरीजों में सामने आ रहा है इसके साथ साथ डाइबिटीज और यह जो तमा ध्यान रखना है और पोस्ट कोविड में इसको लेकर की काफी अलेलटा निगला सकता है जी बरकूल शुभाम और एक कयास और लगा सकते हैं कि महिला को काफी दिन हो गए होंगे इस इंफेक्शन से जूचते हुए क्योंकि डॉक्टर्स की तरफ से यही कहा ज़ा रहा है कि अगर शुरवाती दिनों में ही आपने इन लक्षनों को पहचान लिया डॉक्टर्स आके सला ले लेते हैं तो इससे बचा जा सकता है लेकिन जब बहुत ज़दा सूजन हुई बहुत ज़दा दर्द हुआ होगा और शायद काफी दिन बीद गए होंगे इसके बाद जब इ श्टेराइड आधी का उप्योग होता है ऐसे में काफी ज़्यादा चांसे हो जाते हैं कि जब इन इस्टेराइड वग्रा को उप्योग ज्यादा शरीर में हो जाता है इमिनुटी कमजोर होती तो उस दौरान ये फंगस पनब जाता है इसकी वजह से लगातार ये बड़ा रूप ले ले लिए जिसके असर सबसे जादा आखों में जलन और इन तमाम जगाओं पर आधे सर में दर्द होने का भी शुरू हो जाते हैं आखों में लाल रंग हो जाते इसके करें प्रमूख लच्षण है जैसे ये लच्षण दिखें तो उसके बाद तुरान चिकिस्स परिश्लित बीमारी नहीं थी लेकिन अब ये नया मामला सामने आने के बाद जरूर अब धीरे-दीरे लोगों में इसके प्रतिजाग रुखता होगी आने वाले दिनों में देखा जा सकता है कि इस बीमारी के जो लच्छाने उसको जानते हुए लोग पहले से अलल रहेंगी इसकी वज़े से इस तरह की घटना आए या फिर इस तरह की मौतों पर लगाम लग पाएगी बिलकुल और जो कोविट से उबरे हैं अगर उभरने के बाद ठीक होने के बाद उनको ये लक्षन देख रहे हैं सर्दद या हलकी खासी या फिर जुकाम है तो वो डॉक्टर से माम ज्राइब कर देख रहे हैं